लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें भारत के तटिये छेत्र को विशेश करके पूर्वी छेत्र को तभावित किया और उसमें भी सबसे ज़्यादा दूस्परणाम पश्चिम बंगाल के हमारे भाईयों भहनों को पश्चिम बंगाल के नागरीकों को यहां के संपति को बहुत हानी पहुँचाई साइकलोन की संभावनाओं से लेकर के लगाता मैं इससे संबन दी सभी लोगों से संपर्ग में था 12 सरकार भी सतत्म राज्य सरकार के संपर्ग में थी साइकलोन का नुक्सान कम से कम हो इसके लिए जो भी आवश्यक्त कदम उठाने चाहिए उसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने मिल करके वर्षक प्रयास किया लेकिन उसके बाउत उत्वी करीब करीब 80 लोगों के जीवन हम नहीं बचा पाएं इसका हम सब को दूख है जिन परिवारों ने अपना स्वजन खोया है उनके प्रती केंद्र सरकार राज्य सरकार और हम सब की समवेदनाएं हैं और इस संकट की घड़ी में हम उनके साथ हैं संपति का भी नुक्सान काफी होता है चाहे अग्रिकल्चर हो चाहे पावर सेक्टर हो चाहे तली कॉम्मिनिकेशन हो चाहे घरों का उजड़ जाना हो अनेक प्रकार का, चाहे वो इन्फा सेक्टर का हो, चाहे व्यापार जगत से लोगत जुड़े हुए हो, चाहे ठेसिक श्यत्र से जुड़े हुए, हर किसी को नुक्षान होता है आज मैंने हवाई निरिक्षन करके, बारीकी से इस प्रभावग्रस विस्तार को मुख्यमंत्री जी के साथ, गवर्णर स्री के साथ दोरा करके उसको देखा है अभी राज्य सरकार ने और मुख्यमंत्री जी ने विस्तार से मेरे सामने जो भी प्रांत्वी काकलन है, उसका व्योरा दिया है हमने ताइक किया है कि हो सके उतना जल्द, डिटेल में सर्वे हो, क्रिशी का हो, पावर सेक्टर का हो, टेली कम्निकेशन का हो, घरों की जोस्तिती है, इन्फा सेक्टर की जोस्तिती है केंद्र सरकार की तरफ से भी तदकाल एक टीम हाएगी, और वो टीम इन सभी छेत्रों में सर्वे करेगी, और हम मिल करके रियेवरिटेशन हो, रिस्टोरेशन हो, रिकंस्रक्शन हो, उसकी व्यापग योजना बना करके, बंगाल की इस दुख की घड़ी में, हम पूरा-पूरा साथ देंगे, सहयोग देंगे, और बंगाल जद से जल्द खड़ा हो जाए, बंगाल जब से जल्द तेजगती से आ होगी, उन आवश्रक्ताओं को पूर्ण करने के लिए, भारत सरकार के जो भी निती नियम है, उसका पूरी तरह उप्योग करते हुए, परचिम मंगाल के मदद में हम खड़े रहेंगे, अभी ततकाल जो इस संकट की घड़ी में, राज्य सरकार को कठिना ही नहो, इसके ल जिन परिवारों ने अपने स्वेजन खोये हैं, उन परिवारों को प्रधानमंत्री जाहत कोच से दो लाग रुपया, और जिन लोगों को इंजरी भी हैं, उनको पचास हजार रुपया तक की सहायता देने का भी हम प्रधानमंत्री जाहत कोच से करेंगे, पूरी दुनिया एक संकट से जूज रही, भारत भी लगाता कोरोना वारस के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है, कोरोना वारस की लड़ाई में जीतने का मंत्र और साइकलोन में जीतने का मंत्र, दोनों पुरी तरह एक दूसरे के अपोजीक है, कोरोना वाइरस से लड़ने का मंत्र है जो जहां है बही रहे जरूरत नहीं हो तब तक घर से बाहर न निकले और जहां भी जाए दूर गज की दूरी बनाए रखे लेकिन साइक्लोन का मंत्र है कि साइक्लोन आ रहा है जल्दी से जल्दी सुरक्षी स्थल पर अब सिफ्ट कर जाएए वहां पर पहुंचने का प्रयास कीजिए अपना घर खाली कीजिए यानि दोनों अलग अलग पकार की लड़ाईयां एक साथ पस्चिम मंगाल को लड़ने पड़ी है लेकिन उसके बावजूत भी ममता जी के नेत्रुत में राजय सरकार ने बर्सक प्रयास किया है भारत सरकार ने भी लगातार उनके साथ रह करके इस संकड की घड़ी में जो भी आवशक जो एड़वांस पर करने योग्य था जो उसी जमय करने का योग्य था और जो आगे दिन्यों के करने की आवशकता है उसको भी पुरा करने का हम प्रयास करेंगे आज समगर देश को जिन के लिए गवरव है ऐसे राजा राम मोहन राईजी की जन्व जैनती है और उस समय मेरा पस्चिम मंगाल की इस पवित्र धर्ति पर होना मेरे मन को छूने वाली बात होती है लेकिन संकड की घड़ी से हम जूज रहे हैं तब मैं तो इतना ही कि राजा राम मोहन राईजी हम सब को आशिरवात दें ताकि समायनुकुल समाच परिवर्तन के जो उनके सपने थे उनको पूरा करने के लिए हम मिल बैट करके मिल जूल करके एक उजवल भविश्य के लिए भावी पीड़ी के निर्मान के लिए समाच उधार के अपने काम को निरंतर जारी रखेंगे और वही राजा राम मोहन राईजी को उत्तम स्रद्धानली होगी मैं मेरे परसिम मंगाल के सभी भाईयों बैणों को भी स्वाच जलाता हूं कि संकट की घड़ी में पूरा देश आपके साथ है भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके आपके साथ आने वाले सभी कामों वे खड़ी रहेगी इसी संकट की घड़ी के समाई आप सब से मिलने आया हूँ लेकिन कोरोना वाइरस के कारण सब नागरिकों से तो नहीं मिल पार रहा हूँ मन में एक कसक तो रह जाएगी यहां समय आज उडिशाएगी और जाओंगा और वहां भी हवाईनी विक्षान करूंगा वहां के माने मुख्यमितरी जी से वहां के सरकार से बाच्जित करूंगा मैं फिर एक बार पच्चिम मंगाल की इस दुख की घड़ी में मैं आपके साथ हूँ जद्द से जल्ब आप इस संकर से भार रिकले इसके लिए मैं पूरी तरह आपके साथ रहूँगा बहुत बहुत धन्यवाद